ठीक है, चलो उसके बाद में नेक्स्ट हेडिंग लिखिए। फोर ब्रेन कंप्लीट हो चुका है, सेरेब्रम और डाइएनसेफेलॉन कंप्लीट। अब लिखिए इसमें नेक्स्ट सेकंड mid brain के बारे में। और mid brain को हम लोग और क्या बोलते हैं? मीजेनसेफेलॉन। और ब्रेन का सबसे स्मॉल पार्ट ऑफ ब्रेन कौन सा हो गया? Small part of brain mid brain. अब mid brain के अंदर टोटल आपको सिर्फ तीन स्ट्रक्चर याद रखने हैं। कौन कौन से? कुछ याद आया? हमने चार लोब बनाए थे कुछ, है ना। दो लोब ऊपर की तरफ होंगी जो साइज में बड़े होंगे, एंड दो लोब छोटे नीचे की तरफ होंगे। तो ध्यान रखना क्योंकि ये सुपीरियर है तो इनको बोला जाएगा सुपीरियर कॉलिक्यूलस और इसको बोला जाएगा इंफीरियर कॉलिक्यूलस। अच्छा, और यहाँ पे टोटल लोब कितने हो गए? चार हो गए। सो दैट्स वाई इन चारों को मिला के हम क्या बोलते हैं? कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। तो ये स्ट्रक्चर पूरा क्या हो जाएगा? This is corpora quadrigemina. अब सुनिए, आंखें ऊपर होती है, कान नीचे होते हैं, तो कॉमन सेंस की बात है कि सुपीरियर कॉलिकुलाई किसके लिए रिलेटेड है? आंखों के लिए। पर आपने तो पढ़ा था कि आंखों के लिए जो विजन सेंटर होता है वो तो ऑसिपिटल में होता है। नहीं, ये विजन रिफ्लेक्स के लिए रेस्पॉन्सिबल है। रिफ्लेक्स का मतलब एक्शन और रिएक्शन होता है, है ना। मान लो आपने कोई ख़राब चीज़ देख ली, कोई डेड बॉडी देख ली, तो आपको बहुत बुरा लगा, ख़राब लगा और आपने अपने मुंडे घुमा ली। आपने मान लो बहुत एक अच्छा सुंदर फूलों का खेत देख लिया, तो आपने अचानक से अपनी मुंडी उधर घुमा ली, है ना। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? ऑडिटरी नहीं, विजुअल रिफ्लेक्स बोलते हैं। तो इसमें सुपीरियर कॉलिक्यूलस जो है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? ये विजुअल रिफ्लेक्स के लिए। इसमें it control different visual reflex, है ना। अब ये पूरा लिख लेना कि अच्छी चीज़ देखने पर सर उधर घूम जाता है, ख़राब चीज़ देखने पर जो है सर अपोजिट डायरेक्शन में घूम जाता है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? विजुअल रिफ्लेक्स बोलते हैं। सेम लाइक आपने अगर कोई अच्छा सॉन्ग सुना है ना, तो आप उधर जो है कान घुमा देते हो अपने, तो ये चीज़ क्या होता है? दिस इज ऑडिटरी रिफ्लेक्स होगा। तो ये कंट्रोल क्या करता है? It control different auditory reflex हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहला तो इसमें होता है कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। एक चीज़ आपको ये याद रखनी है mid brain में। दूसरी इसके अंदर आपको याद रखना है सेरेब्रल पेडंकल। बेटा आनंद सर से मिलके आ जाओ, ठीक है। अच्छा इधर देखना ध्यान से, ये आपके पास क्या हो गया, this is mid brain and ऊपर की तरफ ये क्या है, ये हो जाएगा फोर ब्रेन एंड नीचे की तरफ कौन है, hind brain. तो आपको नहीं लग रहा है कि बेटा hind brain को फोर ब्रेन के साथ जोड़ना चाहिए या ये सारे तीनों स्ट्रक्चर आपस में एक दूसरे से जुड़े होने चाहिए? तो एग्जैक्टली ऐसे ही यहाँ पे hind brain से निकलते हैं पेडंकल, पेडंकल या फिर स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर। एंड ये स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर करता क्या है, hind brain को कनेक्ट करेगा किसके साथ, फोर ब्रेन के साथ जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो these are cerebral peduncle, cerebral peduncle. और इनका बेसिकली काम क्या होता है, इट कनेक्ट हाइंड या कनेक्ट नहीं, it attach, it attach hind brain to fore brain के साथ, ठीक है। और उसके अलावा इसमें एक लास्ट में आगे जाके हम ब्रेन कैविटीज़ पढ़ेंगे वेंट्रिकल्स के बारे में। तो हालांकि इसमें कोई ब्रेन कैविटी नहीं होती है। तीसरी जो ब्रेन कैविटी होती है वेंट्रिकल्स, वो डाइएनसेफेलॉन में होती है, और चौथी आगे कहाँ पे होगी, मेडुला ऑब्लोंगेटा में। तो डाइएनसेफेलॉन, मेडुला ऑब्लोंगेटा, मेडुला ऑब्लोंगेटा, तो उसके बीच में mid brain आ गया। तो mid brain के अंदर एक पाइप होती है जो थर्ड वेंट्रिकल को फोर्थ वेंट्रिकल के साथ जोड़ने का काम करती है। एक डक्ट या पाइपलाइन दिखाई देगी पतली सी नली, है ना, जिसको हम बोलते हैं डक्ट ऑफ सिल्वियस। पिछली बार हमने सिल्वियस सल्कस पढ़ा था, है ना, या फिर इसको बोला जाता है डक्ट ऑफ, डक्ट ऑफ आइटर भी बोलते हैं हम लोग। तो इसमें प्रेजेंट होता है इक्विडक्ट। क्या होता है इसमें, aqueduct of Iter, aqueduct of Iter या फिर aqueduct of Sylvian, Sylvius, Sylvian होगा ये। और इसका बेसिकली काम क्या होता है, ये पतली सी फाइन ट्यूब होती है जो यहाँ पे कौन सा वेंट्रिकल है, थर्ड वेंट्रिकल है, और यहाँ पे कौन सा वेंट्रिकल है, ये फोर्थ वेंट्रिकल है। तो थर्ड वेंट्रिकल और फोर्थ वेंट्रिकल को जोड़ने के लिए बीच में क्या होगा, ये वाला प्रेजेंट होता है कौन सा, डक्ट ऑफ आइटर, जो आगे जाके मैं डायग्राम बनाऊंगी। तो mid brain सिंस ब्रेन का सबसे छोटा पार्ट है, तो ऑफकोर्स इसके कोई ज़्यादा फंक्शन होंगे भी नहीं, है ना। तो हमें तीन बस बातें याद रखनी mid brain के लिए। फिर हम लोग नेक्स्ट शुरू करेंगे इसमें कौन सा, hind brain. अच्छा, hind brain को और क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है रोम्बेन सिफेलोन। और रोम्बेन सिफेलोन में सबसे पहले हम पार्ट पढ़ते हैं सेरिबेलम के बारे में। और सेरिबेलम का नाम भी सेरेब्रम के जैसा ही कुछ रखा गया, क्योंकि यहाँ पे भी आपको कुछ अरेंजमेंट जो है वो सेरेब्रम जैसा दिखाई देगा। कैसे? हम्म, इसका स्ट्रक्चर आपको एग्जैक्टली बटरफ्लाई के जैसा दिखाई देगा। कैसा दिखाई देता है? बटरफ्लाई लाइक। अब आपको नहीं लग रहा है कि ये क्या हो गया? सेरिब्रल हेमिस्फीयर हो गया, हाफ पोर्शन, और ये भी क्या है? सेरिब्रल हेमिस्फीयर। और दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर को जोड़ने के लिए क्या होगा? नहीं, ये वाला सेरिबेलम हेमिस्फीयर होगा, सेरिब्रम नहीं। जैसे आपने पढ़ा था कि दोनों सेरिब्रम हेमिस्फीयर को जोड़ने के लिए क्या था? कॉर्पस कैलोसम। इसके बीच में यहाँ पे एक वर्म लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई देता है, तो इस वर्म लाइक स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं वर्निक्स। और वर्निक्स का काम क्या है? इसको और इसको आपस में जोड़ना, है ना, सेरिबेलम हेमिस्फीयर को आपस में कनेक्ट करना दोनों को। कोई पर-, परेशानी इसमें? अच्छा, इसके अंदर भी आपको ये क्या दिखाई दे रहे हैं? ये यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं सल्काई एंड गायराई। सिंस यहाँ पे इसके अंदर अरेंजमेंट आपको सल्काई और गायराई किसकी तरह दिखाई दे रहे हैं? सेरेब्रम की तरह दिखाई दे रहे हैं। दैट्स वाई इसका नाम भी कुछ सेरेब्रम से, सेरेबेलम से स्टार्ट होता है, है ना। तो क्या इस तरह से मैं इसको लिटिल सेरेब्रम बोल सकती हूँ, है ना, लिटिल सेरेब्रम बोला जा सकता है, है ना। ये तो आपने इसका ट्रांसवर्स सेक्शन देखा है, है ना। अब एक काम करते हैं, इसका लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन काटते हैं ऐसे। तो ऐसे काटने पर ये अब आपको यूँ दिखाई देगा। तो बाहर वाला पार्ट कौन सा होता है? बाहर वाला पार्ट कौन सा होता है? कॉर्टेक्स। और अंदर वाला पार्ट कौन सा होता है? मेडुला। अब आपको क्या लग रहा है इस डायग्राम को देखकर? आपको नहीं लग रहा है कि ये स्ट्रक्चर एक ट्री जैसा बन गया है और ट्री के अंदर जैसे ब्रांचेज नहीं होती है? तो ये बाहर वाला पार्ट कौन सा है? दिस इज कॉर्टेक्स, एंड अंदर वाला पार्ट कौन सा होगा? मेडुला। अच्छा, ब्रेन के अंदर मेडुला पोर्शन कौन बनाता है? वाइट मैटर बनाता है। तो ये तो हो जाएगा वाइट मैटर, एंड बाहर की तरफ होगा कौन सा? ग्रे मैटर। अब आपको क्या लग रहा है कि यहाँ पे जो वाइट मैटर है या मेडुला वाला जो पोर्शन है वो एक्सटेंड होके ग्रे मैटर के अंदर पेनिट्रेट हो गया, और अंदर पेनिट्रेट होके ये ट्री के अंदर जैसे ब्रांचेस लाइक स्ट्रक्चर नहीं बना रहा है, तो उसको बोलते भी क्या है? लाइफ ऑफ ट्री, नहीं, ट्री ऑफ लाइफ। क्या बोला जाएगा इसको? ट्री ऑफ लाइफ, या इसको बोला जाता है आर्बर विटी, आर्बोर विटी। ठीक है, तो आप ऐसे बोल देना कि वाइट मैटर पेनिट्रेट हो गया कहाँ पे? ग्रे मैटर में। तो एक्चुअली मुझे बताइए कि ये ट्री ऑफ लाइफ किसका बना हुआ है, ग्रे मैटर का कि वाइट मैटर का?
दोनों का बेटा, क्योंकि मेडुला बाहर आ गया तो बाहर तो कॉर्टेक्स भी है और मेडुला भी बाहर आ गया, तो दोनों मिलके जो है यहाँ पे क्या बना रहे हैं, इस से ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर बना रहे हैं, जिसको हम बोलते हैं हम ट्री ऑफ लाइफ बोलते हैं। यहाँ कोई परेशानी। अब सेरिबेलम जो है वो रेस्पॉन्सिबल होता है हमारी बॉडी में जितनी भी जो फाइन एक्टिविटी होती है उनके लिए, है ना। फाइन एक्टिविटी जैसे देखिए, अच्छा कोई बात नहीं, आप पेज के ऊपर बहुत छोटा छोटा लिख सकते हो, एंड कुछ लोगों को देखा होगा चावल के ऊपर बड़े आराम से लिख सकते हैं, है ना। तो अगर मान लो किसी को थप्पड़ मारना हो तो आपका टारगेट हमेशा क्या फिक्स होता है कि उसके गाल पे मारे, तो ऐसा तो नहीं होता कि कंधे पे लग जाता है गलती से या उसके ऊपर से निकल जाता है, ऐसे नहीं होता ना। क्यों? क्योंकि अगर देखो ऐसे नाक के ऊपर हाथ जल्दी से रखना, ये भी क्या हो जाता है, दिस इज फाइन एक्टिविटी। तो जितनी भी जो फाइन एक्टिविटी होती है हमारी ब्रेन के अंदर, वो कौन करवाता है? वो करवाता है कौन? तो आपको सेरिबेलम में बस इतना ही ध्यान रखना है कि ये रेस्पॉन्सिबल होता है एक्टिविटी को फाइन करने के लिए, फाइन एक्टिविटी के लिए। अब घर जाके लिख लेना, नाक के ऊपर हाथ रखना, ठीक है, सुई के अंदर धागा पिरोना, कि धागे में सुई पिरोना, नहीं सुई में धागा पिरोना, ठीक है, ये एग्जाम्पल लिख लेना सारे, ठीक है। अच्छा, जो लोग दारू पीते हैं, जब आप चलते हो तो चलते भी हो तो आप ऐसा तो नहीं दीवारों से टकराते हो, है ना, ऑब्जेक्ट से दूर होते होते हुए आप आराम से चलते हो ना, तो ये भी अगेन क्या होता है, फाइन एक्टिविटी होती है। पर जो लोग दारू पीते हैं तो उसमें सेरेबेलम भी अफेक्टेड होता है, फिर उसके बाद में उसकी फाइन एक्टिविटी ख़त्म, अब आदमी चलेगा तो सही पर वो चीज़ों से टकरा टकरा के चलेगा, क्योंकि उसका क्या अफेक्टेड हो गया, सेरेबेलम। तो जो चीज़ें मैंने बोली है वो सारी लिख लेना पेंसिल से, ठीक है। तो ये काम होता है सेरेबेलम का। नाउ दूसरा इसमें आ जाता है कौन सा, पोन्स। एंड पोन्स के बारे में कुछ ज़्यादा नहीं है, इसमें सिर्फ आपको तीन बातें याद रखनी है पोन्स के अंदर। पी से पोंटाइन सेंटर, पी से पोंटाइन सेंटर, और पी से आता है न्यूमो टैक्सिक सेंटर, टॉक्सिक नहीं, और एक इसमें प्रेजेंट होते हैं पेडंकल। क्या प्रेजेंट होंगे? पेडंकल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। पोंटाइन मतलब क्या होता है? Micturition centre, urge of urine, urination, है ना। तो उसके लिए सिग्नल यूरिनरी ब्लैडर में कॉन्ट्रैक्शन करवाना, और आगे जाके पढ़ेंगे हम उसमें जो इंस्फिंक्टर होते हैं उन इंस्फिंक्टर को रिलैक्स करवाना, ये काम किसका होता है? पोंटाइन सेंटर का होता है। तो पोंटाइन सेंटर बोल दीजिए, या फिर आप इसको मिक्चुरेशन सेंटर बोल दीजिए, एक ही बात है, या फिर लिख लीजिए उसमें क्या, urge of urination. And pneumotaxic centre, तो ये depth and rate of ब्रीदिंग को रेगुलेट करता है। नहीं बेटा, आप सांस लेते हो ना तो आपके जो लंग्स के सेंटर एग्जैक्टली वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं? मेडुला ऑब्लिगेटा में। रेस्पिरेटरी सेंटर कहाँ पे होते हैं? मेडुला ऑब्लिगेटा में। पर उसमें उसको कम करना, बढ़ाना, कम करने में और घटाने में फिर वीआरसी का काम होता है और न्यूमोटैक्सिक सेंटर भी काम होता है, है ना। तो वो फिर एडिशनल रोल जो है यहाँ पे काम करता है। कौन? पॉन्टाइन सेंटर, ठीक है। कौन सा? हाँ, न्यूमोटैक्सिक सेंटर। एंड नेक्स्ट आता है पेडंकल। तो जरा ध्यान से डायग्राम देखिए, ये ऊपर क्या है? यहाँ पे mid brain है, यहाँ पे कौन है? ये पोन्स है। फिर इधर पीछे कौन हो जाएगा? ये सेरेबेलम हो जाएगा। यहाँ पे कौन हो जाएगा? Medulla oblongata and then spinal cord. तो आपको नहीं लग रहा है कि पोन्स जो है वो मेडुला ऑब्लिगेटा, सेरेबेलम और mid brain के बीच में एक ब्रिज बना रहा है, है ना? एग्जैक्टली यहाँ पे भी पेडंकल होते हैं। ये वाला पेडंकल क्या करेगा? मेडुला ऑब्लागेटा को पोन्स के साथ जोड़ता है। अगेन पेडंकल मतलब stalk like structure, and stalk का काम ही क्या होता है? जोड़ना। और एक यहाँ पे पेडंकल होगा जो सेरिबेलम को पोन्स के साथ जोड़ता है, और तीसरा एक और होता है जो पोन्स को फिर फाइनली mid brain के साथ जोड़ता है। फिर mid brain के अंदर होते हैं सेरेब्रल पेडंकल जो उसको फाइनली फोर ब्रेन के साथ जोड़ता है। तो इस तरह से ब्रेन के चारों पार्ट, तीनों पार्ट जो है वो एक दूसरे से क्या होते हैं? जुड़े हुए होते हैं, है ना। ऐसे सेपरेट नहीं हो पाएंगे। तो जो सबसे ऊपर की तरफ होगा, क्योंकि ये ऊपर है तो उसको बोला जाएगा सुपीरियर पेडंकल। और सुपीरियर पेडंकल का काम लिख लेंगे, it connect pons to mid brain. फिर एक होता है इंफीरियर पेडंकल, और इंफीरियर पेडंकल क्या करेगा? It connect medulla oblongata to pons. फिर उसके बाद आ जाएगा मीडियन पेडंकल, ये ब्लू कलर क्या हो जाएगा? This is median peduncle. तो मीडियन पेडंकल क्या करेगा? इट कनेक्ट या it attach cerebellum to pons. तो मेडुला ऑब्लिगेटा से पोन्स, सेरेबेलम से पोन्स, फिर पोन्स को जोड़ दिया mid brain के साथ, एंड फिर mid brain को फाइनली जोड़ दिया हमने फोर ब्रेन के साथ with the help of cerebral peduncle, ठीक है। तो पेडंकल एक स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर है जो इन सारी चीज़ों को जोड़ने में, अटैच करने में हेल्प करता है। कोई परेशानी यहाँ पे? चलो इसके बाद बस ये तीन बातें आपको याद रखनी है पोन्स के अंदर। लास्ट आ जाता है इसमें मेडुला ऑब्लिगेटा। और अब आप लोग जानते हो फांसी लगाने पर बेसिकली मेडुला ऑब्लिगेटा जो है वो डैमेज हो जाता है। तो मेडुला ऑब्लिगेटा हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। और यहीं से एक्चुअली क्या राइज होता है? मेडुला ऑब्लिगेटा के बाद, इसके जस्ट बाद यहाँ से निकलती है कौन? स्पाइनल कॉर्ड। तो लिखने की बात तो नहीं है, है ना। ब्रेन का लास्ट पार्ट जहाँ से फिर क्या निकलने वाला है? स्पाइनल कॉर्ड एक्सटेंड होने वाली है। और आपने क्या पढ़ा था कि ब्रेन के मेडुला वाले पोर्शन में क्या होता है? वाइट मैटर, और बाहर क्या होता है? Grey matter. एग्जैक्टली ये सिनेरियो अब मेडुला ऑब्लिगेटा से रिवर्स हो जाएगा।
अब आप ग्रे मैटर को अंदर ले आइए, वाइट मैटर को बाहर ले आइए। कहाँ से? तो कॉमन सेंस की बात है, फिर इसी से आगे क्या निकलेगा? स्पाइनल कॉर्ड। तो स्पाइनल कॉर्ड के अंदर क्या होगा? ग्रे मैटर, बाहर क्या होगा? वाइट मैटर। किसी एक चीज़ को याद रखना, जैसे मैंने ब्रेन को याद रखा है कि सेंटर में डब्लू होता है, वाइट मैटर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि अब मेडुला ऑब्लोंगेटा के अब सेंटर में या फिर मेडुला में अब क्या होगा? अब होगा इसमें ग्रे मैटर, ग्रे मैटर, और इसमें बाहर कॉर्टेक्स में अब क्या हो जाएगा? कॉर्टेक्स में हो जाएगा अब कौन सा? वाइट मैटर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि इसका स्ट्रक्चर ऑब्लोंगेटा, ऑब्लोंग मतलब तिरछा है ना, और सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर होता है, तो दैट्स वाई इसका नाम ही क्या रखा गया, मेडुला ऑब्लोंगेटा, है ना। चलो अब इसमें इसके फंक्शन पढ़ते हैं। तो हमारे हार्ट के लिए जो कार्डियक सेंटर होता है वो यहीं प्रेजेंट होगा। पर एक मिनट, आपकी तो हार्ट रेट हार्ट खुद जनरेट करता है, क्योंकि हमारा हार्ट तो मायोजेनिक होता है। हम्म, फिर आपकी हार्ट की एक्चुअली पता रेट कितनी होती है? हंड्रेड। ये हंड्रेड को अभी आपकी हार्ट रेट कितनी है? सेवेंटी टू है ना, तो ये कम करके रखता है उसको। हंड्रेड को इसका काम होता है मेनली कम करना, ठीक है। पर जब कभी भी एक्सरसाइज करोगे तो ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ती है, तो ब्लड फ्लो बढ़ाना पड़ेगा, है ना। तो एक्सरसाइज के टाइम क्या होता है, यहाँ पे हार्ट रेट बढ़ जाती है ना, हार्ट धक धक करने लगता है, है ना। तो ये हार्ट रेट को वापस क्या करेगा, बढ़ेगा और घटाने का काम करता है, जनरेट नहीं करता है। क्योंकि हार्ट के जितने भी सिग्नल हैं वो तो हार्ट खुद जनरेट करता है। दैट्स वाई हम बोलते हैं वर्टिब्रेट के हार्ट को क्या बोलते हैं, मायोजेनिक हार्ट, है ना। चलो एक ये हो जाएगा कार्डियक सेंटर। इसके अलावा इसमें और होता है कौन सा, रेस्पिरेटरी सेंटर। रेस्पिरेटरी सेंटर, आप सांस लेते हो, सांस छोड़ते हो, ये भी कौन कंट्रोल करता है, रेस्पिरेटरी सेंटर, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट हम ब्रीदिंग में पढ़ते हैं कौन सा, D R C, dorsal respiratory centre, जो सबसे मेन सेंटर होता है, है ना, वो हम ब्रीदिंग वाले चैप्टर में पढ़ते हैं। इसके अलावा आपको वॉमिटिंग आती है तो उसमें लिए भी कौन रेस्पॉन्सिबल है? वॉमिटिंग का मतलब क्या हुआ कि ईसोफेगस और स्टमक होता है, उसके बीच में एक होता है स्फिंक्टर, है ना। तो जब भी कोई ख़राब खाना हो जिसमें पुराना मतलब जिसमें जर्म्स अगर ज़्यादा हो या कोई नुकीले पार्टिकल हो या ख़राब पॉइजनस अगर खाना होता है, तो जाके वो क्या करता है, इस स्फिंक्टर को सिग्नल देता है और सीधा ये स्फिंक्टर आता है लेके सिग्नल कहाँ पे, मेडुला ऑब्लोंगेटा के अंदर। फिर वहाँ से वो क्या करेगा, इस स्फिंक्टर को ओपन कर देता है, ओपन करते खाना सारा बाहर निकल जाता है, है ना। तो ये वॉमिटिंग सेंटर हो गया। तो सेम लाइक आप जब खाना निगलते हो, है ना, तो निगलने के लिए भी क्या होता है कि जो फूड का बॉल होता है फूड बॉल, खाना बनाते हैं ना, चबाने के बाद आप उसका बॉल बनाते हो एंड when then उसको निगलते हो, तो आप उस बॉल को धकेलते कहाँ पे हो, फेरिंग्स के अंदर, है ना। और फेरिंग्स के अंदर जो कुछ ऐसे सेंसरी न्यूरॉन होते हैं जो सिग्नल लेके जाते हैं मेडुला ऑब्लिगेटा के अंदर, फिर मेडुला ऑब्लिगेटा सिग्नल देता है कि इसको वापस फेरिंग्स को, मतलब ईसोफेगस को, तो ईसोफेगस में फिर शुरू होते हैं पैरास्टेटिक मूवमेंट एंड फूड जो है वो नीचे चला जाता है, है ना। एंड आपने यूवुला सुना होगा, है ना, एक मुंह में घंटी जैसा स्ट्रक्चर होता है, तो वो क्या होता है, ऐसे ऊपर चला जाता है, जो हमारे नेजो नेजल इंटरनल नॉस्ट्रिल को क्लोज कर देता है। क्या छोड़ो ये बातें। तो इसमें ये खाने को निगलने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। अच्छा, इसके अलावा फीकल सेंटर, स्टूल का जो सेंटर है, देखो यूरिन का सेंटर तो पोन्स के अंदर है, बट स्टूल पास करने का सेंटर कहाँ पे होगा, है ना। तो यूरिनरी ब्लैडर तो यहाँ पे है, बट एनस या रेक्टम कहाँ पे होगा, ये कंट्रोल करता है। तो इसमें डी, इसका स्पेलिंग देख लेना ना। तो स्टूल के लिए यूरिन स्टूल पास करने के लिए सेंटर कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, मेडुला ऑब्लिगेटा में। बताइए कोई परेशानी? बस हो गया। बट ये चारों ये सारे पॉइंट याद रखना बेटा, एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं यहाँ से, ठीक है। बताइए कोई परेशानी? ठीक है। तो ब्रेन के फंक्शन वाला पार्ट सारा कंप्लीट हो गया। अब इसमें टॉपिक बचा है आपका सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड क्या होता है एंड ब्रेन के अंदर कैविटी क्या होती है, जिनको हम बोलते हैं वेंट्रिकल्स, ठीक है, वो डिस्कस करते हैं। बंद कर दो बेटा इसको।